हेलो एवरीवन, आज है 30 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NBCC इंडिया और एनसीसी लिमिटेड। देखिए, एक सरकारी कंपनी है और दूसरी प्राइवेट कंपनी है। और एनसीसी की खास करके अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर राकेश झुनझुनवाला का एक बहुत बड़ा पैसा लगा हुआ है और NBCC सरकारी कंपनी है तो भैया डूबने का खतरा तो नहीं है, लेकिन अनलॉक का चांसेस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर देखने को मिल सकता है। वीडियो में डिस्कस करेंगे इन दोनों ही कंपनियों के बारे में और ये भी चर्चा करेंगे कि हाल फिलहाल में क्या माहौल यहाँ पर बन रहा है, खरीदने का मौका है कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस में आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं NBCC के साथ। फोर्टी फोर रुपीज़ का शेयर है, एक महीने में देखें तो लगातार शेयर टूट रहा था, पचास रुपये से टूटकर चालीस रुपये तक पहुंचा, लेकिन अच्छी खासी रफ्तार दिखाई है। एक साल में अगर हम देखें तो पिछले एक साल में 57% का ग्रोथ है। और एक चीज़ अगर आप यहाँ पर नोटिस कर रहे हो तो देखिए, इससे पहले भी बढ़िया रफ्तार पकड़ी थी, वापस एक बहुत बड़ी गिरावट आई, चालीस रुपए के आसपास शेयर पहुंचा और इस बार भी चालीस रुपए से इसने बाउंस बैक दिखाया है। तो उम्मीद करते हैं कि चालीस रुपए का जो सपोर्ट है वो इंटैक्ट रहे और यहाँ से आपको दोबारा से तेजी देखने को मिली, जो जैसी पहले हमें देखने को मिल चुकी थी। यहाँ पर NBCC इंडिया अगर हम देखें तो मिड कैप शेयर है ये, आठ हज़ार करोड़ के आसपास का मार्क, इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम ट्रेड देखा जाए तो 45 लाख से भी ज़्यादा का देखने को मिल रहा है। प्रमोटर के पास 61.75% की होल्डिंग है, 2.91% की होल्डिंग एफ I, 3.29% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास देखने को मिल रही है। एल आई सी भी 6.55% की होल्डिंग यहाँ पर लेकर बैठे हैं। सरकारी कंपनी है, एक भी शेयर गिरवी यहाँ पर नहीं है। डिविडेंड बहुत कम पे कर रहा है, 13% का, मतलब आपको सिर्फ 13 पैसे पर शेयर का डिविडेंड मिल रहा है। NBCC के बारे में देखें तो according to money control user 95% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 5% लोग यहाँ पर बेचने की बात कर रहे हैं। और अच्छी खासी आ, कह सकते हैं कि रेवेन्यू में उछाल आया ज़रूर था, लेकिन दो सालों में थोड़ी सी गिरावट ज़रूर आई है इनके रेवेन्यू में, लेकिन अब सिचुएशन थोड़ी सी संभलती हुई नज़र ज़रूर आ रही है। NBCC इंडिया देखा जाए तो इसका जो वैल्यूएशन है वो अभी भी सस्ता है, 35 का इसका पी रेशियो है, जबकि सेक्टर पी 55 का है। लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली बैंक एफडी से अच्छा रिटर्न है इसने दिया है। खरीदने का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और ना ही कोई रेड फ्लैग्स नजर आ रहे हैं। NBCC इंडिया जैसे कि मैंने कहा कि चालीस रुपए का एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है। पिछली बार भी यहाँ से अच्छा खासा बाउंस बैक देखने को मिला था, इस बार भी अच्छा खासा बाउंस बैक यहाँ से देखने को मिल सकता है। खरीदारी करिए तो बने रहना चाहिए, फ्रेश बाइंग करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन लेकिन देखिए मार्केट जब अपने ऑल टाइम हाइज पर ट्रेड कर रहा हो ना, तब एक ही जगह बहुत सारे पैसे एक ही वक्त पे लगाना भी अकलमंदी का काम नहीं होता है। यहाँ पर आप टुकड़ों में खरीदारी करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। जैसे कि अगर आपको मानिए कि 500 शेयर खरीदने हैं तो 100 खरीदिए, वेट करिए, थोड़ी और गिरावट है, थोड़ी और क्वांटिटी को आप यहाँ पर ऐड करके चल सकते हैं। मार्केट अपने ऑल टाइम हाइज की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है, ऐसे में एक बहुत बड़ा पैसा किसी एक लेवल पर किसी एक ही शेयर में लगाना मेरे हिसाब से उतना सही नहीं रहता है। पैसों को थोड़ा सा डाइवर्सिफाई करेंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। और आने वाले समय में भी देखिए मार्केट में तेज़ी है, आज भी अच्छी खासी तेज़ी थी, एक दो दिन त्यौहार के बदौलत अच्छी खासी तेज़ी आने वाले समय में भी देखने को मिल सकती है। लेकिन देखिए हमें एक खराब वक्त के लिए भी तैयार रहना चाहिए। मेरे को मैंने कहूँगा कि गिरावट आएगी, लेकिन हाँ थोड़ी बहुत भी गिरावट है तो आपके पास एटलीस्ट उतना कैपिटल होना चाहिए कि आप थोड़ी और क्वांटिटी नीचे के लेवल पर ऐड करके चल सके। तो अच्छी कंपनी है, बने रहिए यहाँ पर। एनसीसी बेहतर कंपनी है, सेवेंटी सेवन रुपीज़ का शेयर है ये। और एक महीने में देखें तो एनसीसी लिमिटेड के शेयर में लगातार जो गिरावट थी वो थमती हुई नजर जरूर आई। सत्तर रुपए के ऊपर पहुंचने के बाद इसने भी अच्छा खासा बाउंस बैक दिखाया है। एक साल में अगर देखें तो पिछले एक साल में एक सौ तेरह प्रतिशत का ग्रोथ है। इससे पहले भी देखेंगे तो शेयर टूटकर तकरीबन सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर रुपीज़ तक पहुंचा था, वहां से बाउंस बैक दिखाया। इस बार सत्तर के करीब पहुंचा, लेकिन वहां से बाउंस बैक दिखाने की कोशिश करी है, जो कि अच्छी बात है। गिरावट के बाद तेजी आई, दोबारा गिरावट आई, दोबारा यहाँ से तेजी के आसार जरूर बन रहे हैं। स्मॉल कैप शेयर ये भी है, चार हज़ार आठ सौ करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। और यहाँ पर अगर हम देखने की कोशिश करें तो डिविडेंड चालीस प्रतिशत का पे कर रहा है ये, मतलब NBCC से अच्छा पे कर रहा है और अस्सी पैसा पर शेयर का डिविडेंड पे करता है ये। एनसीसी के बारे में देखें तो टेक्निकल रेटिंग अच्छी है, लेकिन according to money control user eighty five percent लोग खरीदने की बात करें, एट परसेंट लोग बेचने की बात करें, सेवन परसेंट लोग यहाँ पर होल्ड करने की नसीहत दे रहे हैं। बड़े बड़े ब्रोकरेज फर्म की कमेंट्री ये कहती है कि शेयर सौ रुपये तक भी जाने का दमखम रखता है। अच्छा खासा रेवेन्यू उछाल जरूर आया था, तकरीबन तेरह हज़ार करोड़ तक पहुंचा रेवेन्यू, लेकिन टूट कर अभी आठ हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिल रहे हैं। प्रॉफिट्स भी अच्छे खासे थे, लेकिन अभी थोड़ा सा प्रॉफिट में गिरावट है, लेकिन आने वाले समय में और ज़्यादा तेज़ी आपको इंफ्रा के शेयर में देखने को मिल सकती है। एनसीसी की मैं बात करूं तो डेफिनेटली इसकी जो करंट प्राइस है वो इसकी इंस्ट्रिक वैल्यू से कम है, हालांकि लॉन्ग टर्म में पैसा यहां पर नहीं बना है, बैंक एफडी जितना भी नहीं बना है। रीज़न क्या है? रीज़न यह है कि अगर आप दस साल का इसका ग्राफ देख लो तो एक चीज़ क्लियर इंडिकेट आपको देखने को मिलेगी कि जितनी बड़ी तेज़ी उतनी बड़ी गिरावट। दस साल में सिर्फ एक सौ तेरह प्रतिशत का ग्रोथ इसने दिखाया है। आप देखिए गिरावट के बाद बड़ी तेजी आई, फिर टूट गया, फिर तेजी आई, फिर टूट गया, फिर तेजी आई। ओवरऑल यहाँ पर यह है कि भैया नीचे के लेवल पर खरीदारी के मौके हैं, सौ रुपए के ऊपर बिकवाली के मौके देखने को मिलते हैं, प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिलेगी। तो एनसीसी को लेकर मैं यही कहूंगा कि हाँ पचहत्तर के आसपास खरीदारी के मौके जरूर होंगे, लेकिन सौ रुपए के आसपास आपको प्रॉफिट भी लेकर निकल जाना चाहिए, क्योंकि दोबारा वहां उस लेवल से एक गिरावट आपको जरूर देखने को मिल सकती है। एनसीसी के बारे में देखें तो सत्रह का इसका पी रेशियो है और पचपन का सेक्टर पी है, मतलब काफी सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर अवेलेबल भी है शेयर। सत्तासी परसेंट एनालिस्ट खरीदने की बात करते हैं यहाँ पर, जो कि बहुत अच्छी बात है। खरीदने का अभी भी सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और कोई भी रेड फ्लैग्स यहाँ पर नजर नहीं आ रहे हैं। होल्डिंग्स की मैं बात करने जाऊँ, शेयर होल्डिंग्स की मैं बात करूँ तो प्रमोटर की होल्डिंग कम है, म्यूचुअल फंड के पास 12% की होल्डिंग है, डोमेस्टिक फंड्स ने पैसा नहीं लगाया है। ज़्यादातर जो यहाँ पर होल्डिंग है वो रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है और अदर पार्टीज के पास देखने को मिल रही है। और इवन लंबे समय से उन्होंने अपनी होल्डिंग को मैनेज करके रखा है, मेंटेन करके रखा है। इवन रिटेल वालों ने अपनी होल्डिंग को कम किया है। उसके सामने देखा जाए तो भैया डोमेस्टिक और फॉरेन, सॉरी फॉरेन वालों ने यहाँ पर पैसा ज़्यादा लगाया है, मतलब जो रिटेल वालों ने बेचा वो फॉरेन वालों ने खरीद लिया यहाँ पर। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो रही है। दोनों कंपनी की मैं बात करूँ तो देखिए दोनों के प्लस प्लस पॉइंट ज़रूर है। NBCC, ये अच्छी बात यह है कि कंपनी बर्बाद नहीं होगी, सरकारी कंपनी है। अगर सरकार इसको चला नहीं पाएगी तो प्राइवेट प्लेयर को दे देगी और इसमें से अपना डिसइन्वेस्टमेंट करके निकल लेगी, पहली चीज़। और अगर डिस इन्वेस्टमेंट करती भी है तो इसकी वैल्यू भी अनलॉक हो जाएगी, ये भी चीज़ हमें यहाँ पर देखनी हो-, होगी। दूसरी ओर अगर हम देखें तो NBCC डेफिनेटली तेज़ी है और इंफ्रा के शेयर में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी आने वाले समय में, क्योंकि बहुत तेज़ी से यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आने वाला है, बहुत तेज़ी से बहुत सारे प्रोजेक्ट हैं उसको चलाए जाने हैं, तेज़ी तो यहाँ पर आएगी। और एनसीसी के बारे में अगर हम बात करें तो देखो, मैं आपको ये नहीं कहूँ कि इसको खरीद के भूल जाओ, जी नहीं, इसको याद रखना है खरीद के, ताकि सौ रुपये के आसपास पहुंचे, पचानवे सौ के आसपास पहुंचे तो वो एक प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा जहां पर आप चाहे तो प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं। दोबारा जब शेयर पचहत्तर अस्सी पे आए तो दोबारा खरीदारी के मौके वहां पर जरूर बनेंगे। खरीद के भूलने वाला शेयर ये बिल्कुल भी नहीं है, यहाँ पर आपको समय समय पर प्रॉफिट लेना सही रहेगा। तो दोनों की ही बात करें तो हाँ, दोनों में ही खरीदारी के मौके हैं, नीचे के लेवल पर और ऊपर के लेवल पर आप चाहे तो प्रॉफिट बुकिंग करके निकल सकते हैं। और दोनों में ही आपको तेज़ी देखने को मिलेगी आने वाले समय में। इंफ्रा के शेयर है, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट यहाँ पर आने वाला है। और देखिए, हर देश की जो कहते हैं ना कि भैया जो आर्थिक स्थिति होती है वो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत इंफ्रा के ऊपर भी डिपेंडेंट करती है कि किस तरीके से डेवलपमेंट यहाँ पर चल रहा है। तो नज़र, तो नज़र रखिए दोनों ही कंपनियों के ऊपर। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और एनसीसी और NBCC दोनों के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.